नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस video में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कि 14 मार्च को bank Nifty कहां पे कामकाज कर सकता है, आपकी क्या टारगेट्स रहेंगे कॉल पुट के लिए, मार्केट ने अपने लिए कहां पे सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाई हुई है और ट्रेडिंग कैसे करें। तो चलिए शुरू करते हैं। video को एक भी मिनट स्किप मत करिएगा, अदरवाइज आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन video में से मिस हो सकती है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, मार्केट ने 11 मार्च जो कि शुक्रवार का दिन था, हमें एक्सपेक्टेड था कि एक गैप डाउन ओपनिंग मिलेगी और वैसा ही हुआ। लेकिन मार्केट में बाइंग प्रेशर आया इमीडिएटली ओपनिंग कैंडल के साथ ही, और मार्केट ने देखिए इमीडिएटली जब चौंतीस हजार चौरानवे thirty four thousand ninety four का लो लगाया, उसके बाद इमीडिएटली अगले 15 मिनट में मार्केट ने हमें thirty four seven thirty nine का लेवल दिखा दिया। थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग के बाद मार्केट ने फिर वापस का ऊपर की तरफ एक रुख किया और अपने दिन का हाई लगा दिया जो कि था 34,880। अब हाई लगाने के बाद मार्केट में सेलिंग प्रेशर देखा गया और मार्केट ने वापस से एक लो लगा दिया 34,487 का। और दोस्तों, इसके बाद बस तकरीबन साढ़े दस बजे के बाद मार्केट सिर्फ ऊपर नीचे 15 20 25 पॉइंट्स चलती रही और इसके बाद कोई बड़ी मूवमेंट हमें जो देखने को मिली वो तकरीबन 11 बजे के बाद ही थी। सो मार्केट ने यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेट किया। वापस से जैसे ही मार्केट ने, अगर आप देखेंगे, यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न बनाने की कोशिश की और यहाँ इमीडिएटली हमें 34,724 का लेवल दिखा दिया। अब इसके बाद मार्केट ने कम से कम तकरीबन 12 बजे से लेकर 2 बजे तक कंसोलिडेट किया। वो एक ही लेवल के अंदर यहाँ पर ट्रेड किया, कुछ ज़्यादा बड़ी कैंडल्स बन नहीं रही थी मार्केट के अंदर और यहाँ पर पूरी कंसोलिडेशन मार्केट के अंदर देखी जा रही थी। प्रीमियम जो था वो यहाँ पे डीके बराबर से हो रहा था। सो इस अकॉर्डिंगली मार्केट आज ट्रेड करती रही। तो जो भी मूवमेंट हमें देखने को मिली, यहाँ तो सुबह मिली मॉर्निंग में जब हमें गैप डाउन ओपनिंग मिली थी और उसके बाद वापस मार्केट ने हाई लगाया, या 2 बजे के बाद जब मार्केट ने थोड़ा सा ऊपर, ऊपर की तरफ एक मोमेंटम दिखाया। अब आपको सोमवार को क्या करना है, मंडे को क्या करना है, ये जरा देख लेते हैं ध्यान से। तो दोस्तों, आपने मंडे को जब मार्केट अपना रेसिस्टेंस जो कि यहाँ पे लोकेटेड है, ध्यान से देखिएगा, ये जो रेसिस्टेंस मार्केट ने अब अपने लिए क्रिएट की हुई है जो कि है ये वाला लेवल, मैं इसको यहाँ रेड कलर में मार्क कर रहा हूँ रेसिस्टेंस। जैसे ही ये रेसिस्टेंस मार्केट ब्रेक करे, इमीडिएटली यहाँ पर आप एक कॉल की पोजीशन में बैठ सकते हैं। और यहाँ पे मैं लिख के भी बता रहा हूँ आपको कि Bank Nifty में आप कॉल की पोजीशन बना सकते हैं अगर मार्केट आपको 34,550 का लेवल, माफ कीजिएगा 34,680 का लेवल क्रॉस करता हुआ दिखाई दे तो। तो यहाँ पे ये है, this is your entry point for call की पोजीशन। और जो टारगेट्स आपके रहेंगे वो भी डिस्कस कर लेते हैं। तो आपको मैं तीन टारगेट्स दूंगा। पहला टारगेट आपका रहेगा 34,750 का, दूसरा टारगेट 34,800 का और तीसरा टारगेट 34,850 का। ये तीन टारगेट आप यहाँ पर इजीली बैठ सकते हैं कॉल की पोजीशन में अगर आपको मार्केट यहाँ से निकलती हुई नजर आए। तो मैं यहाँ पे मार्किंग भी कर रहा हूँ। पहला लेवल जो मैंने मार्क किया 34,750, दूसरा 34,800 और तीसरा जो लेवल था 34,850, ये तकरीबन इसके आसपास। तो ये सभी इंफॉर्मेशन यहाँ पे मैंने मेंशन कर दी है। अब पुट की पोजीशन में आपको तभी बैठना है अगर मार्केट आपको ये, ये वाली सपोर्ट जो 34,415 पर बैठी है, इसको मार्केट इस सपोर्ट को तोड़े तो ही आप यहाँ पर एक पुट की पोजीशन बनाएं। और यहाँ पे मैं ये मेंशन भी कर देता हूं आपको कि आपको पुट की पोजीशन कहाँ पे बनानी है। सो, ये आपके यहाँ पर मेंशन कर रहा हूं मैं 34,415 के नीचे, और जो टारगेट्स आपके रहेंगे वो भी मैं मेंशन कर देता हूं। 34,350 ये पहला टारगेट रहेगा, दूसरा 34,275। ये दो टारगेट आप यहाँ पे पुट की पोजीशन में यहाँ पर बना सकते हैं अगर मार्केट आपको नीचे जाती हुई यहाँ से नजर आए। तो ये मार्किंग भी हम यहाँ पे जरा कर देते हैं। तो ये मैंने मार्क कर दिए हैं। इन्हीं लेवल्स को आपने यहाँ पर बैठना है अगर मार्केट आपको इन लेवल्स के नीचे यहाँ पे जाती हुई नजर आए। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और कमेंट्स में मेंशन करिएगा आपको वीडियो कैसी लगी। जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, थैंक यू, बाय बाय।